नमस्कार, मैं मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम जनता जंक्शन शो। आज के वीडियो में हम सबसे पहले बात करने वाले हैं लव जिहाद को लेकर। सुप्रीम कोर्ट ने अब लव जिहाद के कानून को लेकर क्या कुछ कहा और पिछले कुछ दिनों में लव जिहाद को लेकर क्या कुछ हुआ उसके बारे में। दूसरे नंबर पर बात करेंगे कि आखिर दिल्ली का चांदनी चौक कैसे हिंदुत्व के लिए नया प्रयोगशाला बनता जा रहा है। आपको बताएंगे कि आखिर हनुमान मंदिर तोड़ने के पीछे की असली कहानी क्या है। इसके बाद तीसरा नंबर है किसान आंदोलन पर। किसान आंदोलन को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कुछ कहा है उसके बारे में बात करेंगे। जानेंगे कि किसान आंदोलन किस मोड़ पर जा रहा है। इसके अलावा खबर है कि बर्ड फ्लू को लेकर मांसाहार पर रोक लगाने की तैयारी कर रही है मध्य प्रदेश सरकार। जानेंगे कि क्या है मौजूदा स्थिति। शुरुआत करते हैं सबसे पहली खबर लव जिहाद कानून से। पिछले महीने उत्तर प्रदेश सरकार ने लव जिहाद को लेकर कानून बनाया था। कानून बनाए जाने के बाद इसकी चर्चा राष्ट्रीय स्तर पर होने लगी। धीरे धीरे इसकी आग मध्य प्रदेश, बंगाल, बिहार के साथ साथ देश के अन्य कई राज्यों तक पहुंच गई। कुछ लोगों ने इस कानून के विरोध में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर किया। आज सुप्रीम कोर्ट में इस मामले पर सुनवाई हुई। सर्वोच्च न्यायालय ने इस कानून पर फिलहाल रोक लगाने से इनकार कर दिया है। सर्वोच्च न्यायालय पहले इन कानूनों को संविधान के हिसाब से परखेगा और देखेगा कि यह कानून संविधान के अनुकूल है या नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने इसके लिए उत्तर प्रदेश सरकार और उत्तराखंड सरकार को नोटिस जारी करते हुए इस पर उनका पक्ष मांगा है। जब अदालत को बताया गया कि हाई कोर्ट पहले से ही इस पर सुनवाई कर रहा है तो उसने याचिकाकर्ता से पूछा कि जब हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही है तो फिर सुप्रीम कोर्ट आने की जरूरत क्यों पड़ी। सर्वोच्च न्यायालय ने पूछा कि सीधे सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करने की जरूरत क्यों पड़ गई। सर्वोच्च न्यायालय ने इस पर भी कड़ी आपत्ति जताई कि हाई कोर्ट की बजाय सीधे सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर किया गया है। याचिकाकर्ता की तरफ से कहा गया है कि इस अध्यादेश पर तुरंत रोक लगाया जाए। याचिकाकर्ता ने कहा कि इस कानून की आड़ में अंतरधार्मिक शादी करने वालों को जानबूझकर परेशान किया जा रहा है। अब आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार ने एक कानून लाया है जिसमें धोखा या शादी का लालच देकर धर्म परिवर्तन कराने वालों के खिलाफ कड़ी सजा का प्रावधान है। उत्तर प्रदेश के बाद भाजपा शासित राज्यों में इन कानूनों को लाए जाने की जबरदस्त मांग चल रही है। वहीं जिन राज्यों में भाजपा सरकार में नहीं है वहां इसके सहारे राजनीति की जा रही है। बिहार में भी लव जिहाद को लेकर खुद एनडीए के अंदर दरार है। कुछ दिन पहले योगी सरकार के इस कानून के खिलाफ 104 पूर्व बड़े अधिकारियों ने चिट्ठी लिखकर अपनी नाराजगी व्यक्त की थी। उस चिट्ठी में जिक्र किया गया था कि यह कानून अल्पसंख्यकों को परेशान करने के लिए बनाया गया है। इसमें लिखा गया था कि लव जिहाद राइट विंग की विचारधारा से प्रभावित लोगों द्वारा गढ़ा गया एक शब्द है। इसके जवाब में लगभग 224 पूर्व नौकरशाहों ने योगी सरकार के समर्थन में पत्र लिखा। दूसरे वाले गुट ने योगी आदित्यनाथ की जमकर तारीफ की और कानून को भी सही बताया है।
इन 224 पूर्व नौकरशाहों में पूर्व न्यायाधीश से लेकर पूर्व सैनिक और कई बुद्धिजीवी शामिल हैं। फिलहाल सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड दोनों राज्यों को नोटिस जारी कर लव जिहाद कानून पर उनका जवाब मांगा है। इन दोनों राज्यों की तरफ से जब जवाब आएगा तब सुप्रीम कोर्ट यह तय करेगी कि यह कानून संविधान के अनुकूल है या नहीं। अब आते हैं दूसरी खबर पर, जो दिल्ली में हनुमान मंदिर के नाम पर चल रहे दंगल से जुड़ा है। दिल्ली के चांदनी चौक के पास लगभग 60 साल पुराना एक हनुमान मंदिर था। था का मतलब कि अब नहीं है। तीन तारीख को उस मंदिर के ऊपर जेसीबी चलाकर तोड़ दिया गया। अब मंदिर टूटने के बाद भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी तीनों एक दूसरे पर निशाना साध रही हैं। कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी पर निशाना लगा रही है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी इसके लिए राज्य में चल रही केजरीवाल सरकार को जिम्मेदार बता रही है, तो वहीं केजरीवाल सरकार इसके लिए नगर निगम को जिम्मेदार बता रही है। जहां भारतीय जनता पार्टी है, कांग्रेस पार्टी तो इस मंदिर को हाथ से निकलने देना नहीं चाहती है। कांग्रेस पार्टी सड़क पर उतरकर प्रदर्शन कर रही है। वैसे भी अयोध्या वाले राम मंदिर का क्रेडिट भारतीय जनता पार्टी ले चुकी है, तो अब कांग्रेस इसे कैसे अपने हाथ से फिसलने देगी। अब इस राजनीति के बीच में आप असली खबर सुन लीजिए और सोचिएगा कि सारी राजनीतिक पार्टियां मिलकर कैसे हम सबको पागल बनाती हैं। चांदनी चौक के पुनर्विकास की योजना 2004 में ही बना ली गई थी। इसके बाद 2008 में शीला दीक्षित के मुख्यमंत्री रहते एसआरडीसी की स्थापना की गई। एसआरडीसी यानी कि शाहजहानाबाद पुनर्विकास निगम, लेकिन काम शुरू हुआ 2018 में। 2018 का मतलब कि आम आदमी पार्टी की सरकार और अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने 2018 में इस योजना को लॉन्च किया। इसके तहत बिजली के तारों को अंडरग्राउंड करना, फुटपाथ बनाना, सेल्फी पॉइंट बनाना, एलईडी स्ट्रीट लाइट लगाने जैसे अन्य कई विकास के कार्य कराने थे, लेकिन मामला हाईकोर्ट में चला गया। लगभग 50 से 60 साल पुराना यह मंदिर विकास कार्यों में अवरोध पैदा कर रहा था। 2015 में दिल्ली हाईकोर्ट ने आदेश दिया था कि नगर निगम सड़कों पर जितने भी प्रकार के धार्मिक संरचनाओं के माध्यम से अतिक्रमण हुआ है उसे खाली कराए, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। 16 मई 2018 को कोर्ट की तरफ से आदेश दिया गया कि अतिक्रमण हटाने की जिम्मेदारी नगर निगम की है और नगर निगम का साथ दिल्ली सरकार को देना है। उस समय भी इस मामले को लेकर बीजेपी और आप में लड़ाई ठन गई। एमसीडी में भाजपा थी तो राज्य सरकार में आम आदमी पार्टी। दिसंबर 2020 में कोर्ट ने वापस से चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि एक छोटे से मंदिर द्वारा किए गए अतिक्रमण से मुक्त नहीं कराया जा सका। इसके बाद इस मंदिर को गिराने की कार्रवाई हो गई।
अब कार्रवाई होने के बाद राज्य सरकार नगर निगम पर तो नगर निगम राज्य सरकार पर आरोप लगा रही है। बल्कि होना ऐसा था कि नगर निगम इस पर कार्रवाई करती और राज्य सरकार उसका पूरा सहयोग करती, लेकिन यह राजनीति है। आम आदमी पार्टी की तरफ से ट्वीट कर भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाया जा रहा है, तो वहीं भाजपा के नेता ट्वीट कर आम आदमी पार्टी की सरकार पर निशाना साध रहे हैं। कांग्रेसी इसे बहती गंगा के तौर पर देख रहे हैं, जो इसमें नहाकर पुण्य कमाना चाहते हैं। अब आगे देखते रहिए कि यह मामला कहां तक जाता है। अब आते हैं तीसरी खबर किसान आंदोलन पर। नए कृषि कानूनों को लेकर कुछ वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी। इस पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सोमवार को इस मामले पर सुनवाई करेंगे। आगे सर्वोच्च न्यायालय ने टिप्पणी करते हुए कहा कि हमें स्थिति में किसी प्रकार की कोई सुधार नजर नहीं आ रही है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबड़े ने कहा है कि अब तक हालात में कोई सुधार नहीं हुआ है। हम हालात समझते हैं और चाहते हैं कि बातचीत से मामला सुलझा लिया जाए। आपको बता दें कि सर्वोच्च न्यायालय में कृषि कानूनों की संवैधानिक वैधता को लेकर याचिका दायर किया गया है। सर्वोच्च न्यायालय इस पर 11 जनवरी को अगली सुनवाई करेगा। इधर किसानों और सरकार के बीच का गतिरोध थमने का नाम नहीं ले रहा है। हर बार का बैठक बेनतीजा निकल रहा है और अब किसान ट्रैक्टर मार्च करने की तैयारी में जुट चुके हैं। हालांकि सरकार की तरफ से बार-बार कहा जा रहा है कि बहुत जल्द यह गतिरोध समाप्त हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं सबसे आखिरी में bird flu के बारे में। केंद्र सरकार की तरफ से bird flu को लेकर एडवाइजरी जारी कर दी गई है। राज्य सरकारों को सतर्क रहने की हिदायत दी गई है। तो वहीं मध्य प्रदेश में bird flu के बढ़ते खतरे को देखते हुए पशुपालन मंत्री ने कहा है कि जरूरत पड़ी तो मांसाहार पर रोक लगाया जाएगा। मध्य प्रदेश के पशुपालन मंत्री प्रेम सिंह पटेल ने बताया है कि स्थिति को देखते हुए जल्द ही सरकार की तरफ से एडवाइजरी जारी कर दी जाएगी। प्रेम सिंह पटेल ने बताया कि bird flu के चलते मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आपात बैठक बुलाई थी, जिसमें मांसाहार पर रोक लगाने के बारे में भी चर्चा हुई है। इसके अलावा bird flu देश के कुल 4 राज्यों में फैल चुका है। केंद्र सरकार ने खतरे के मद्देनजर दिल्ली में कंट्रोल रूम भी स्थापित कर दिया है। आज janta junction show में बस इतना ही। मिलते हैं फिर कल नए एपिसोड के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर कीजिए, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष चौरसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।